नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल पर। एक बार फिर हाजिर हुए हैं बड़ी अपडेट के साथ। हमारे जितने भी कर्मचारी हैं, पेंशन भोगी हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छी खबर लेकर। जी हाँ दोस्तों, आपकी जो पेंशन है उसमें ज़बरदस्त बढ़ोतरी आपको देखने को मिलेगी और साथ ही साथ जो आपका डीए है उसमें 50 परसेंट तक का जो इजाफा हुआ है। पूरी खबर क्या है वही हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताते हैं और लेटेस्ट अपडेट निकल कर सामने आ रही है। तो पूरी खबर जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को भी लाइक ज़रूर करें। तो हम बताते हैं हमारे कर्मचारी हैं, पेंशन भोगी हैं, उनके लिए क्या अच्छी खबर निकल कर सामने आ रही है। जी हाँ दोस्तों, सेवन्थ पे कमीशन के अनुसार महँगाई भत्ता एक जो नियम है, सरकार ने दो हज़ार जो सोलह में सातवां वेतन आयोग लागू किया था तो उस वक्त महँगाई भत्ते को शून्य कर दिया गया था। वहीं नियमों के मुताबिक महँगाई भत्ते में पचास फीसदी तक की बढ़ोतरी की गई है। सेवन्थ पे कमीशन के अनुसार केंद्रीय कर्मचारी को हर जो दो बार जो साल में महँगाई भत्ते में इजाफा होता है, लेकिन ये इजाफा कितना होगा ये महँगाई भत्ते के क्रम पर निर्भर करता है। दुनिया में कई देश इस वक्त महँगाई से जूझ रहे हैं और भारत में भी महँगाई का क्रम तेजी से ऊपर की ओर बढ़ता जा रहा है। आरबीआई यानी कि देश का सेंट्रल जो बैंक की आशंका जता चुका है कि महँगाई काबू में नहीं है, आने वाले दिनों में महँगाई के तेजी पकड़ने का आसार दिखाई दे रहे हैं। यही वजह है कि आरबीआई अपनी मौद्रिक नीति को समय से पहले नवंबर में करने जा रहे हैं। बढ़ती महँगाई भले ही देश के लिए अच्छी नहीं, लेकिन महँगाई के अनुपात में केंद्रीय कर्मचारी को मिलने वाले भत्ते में इजाफा होना तय है। खैर महँगाई तो अगर छोड़ो तो केंद्रीय कर्मचारी के महँगाई में आने वाले जो सैलरी इंक्रीमेंट लेकर आ रहे हैं। अगले साल मिलने वाला चार फीसदी का तोहफा। हाल ही में केंद्रीय कर्मचारी को महँगाई भत्ते में चार परसेंट का इजाफा आपको देखने को दिया मिलेगा और ये इजाफा जुलाई 2022 से लागू किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप जो जनवरी 2023 में अगला महँगाई भत्ता लागू होगा और उम्मीद की जा रही है कि जो इजाफा होगा वो आपको चार परसेंट के हिसाब से दिया जाएगा। हमारे कर्मचारी और पेंशन की जो सैलरी है उसमें एक ज़बरदस्त इजाफा आप देख सकते हैं। और वहीं हम बात कर रहे हैं जो आपकी महँगाई दुनिया की तुलना में काफ़ी कम है, लेकिन जनवरी 2023 तक तस्वीरें कुछ और होगी। ऐसे में चार फीसदी बढ़ने पर महँगाई भत्ता आपका 42 यानी कि बयालीस फीसदी के पार चला जाएगा। महँगाई एक नियम है और सरकार ने सर, जो साल 2016 में जब सातवां वेतन आयोग लागू किया था तो उस वक्त महँगाई भत्ते को शून्य कर दिया गया था। नियमों के मुताबिक महँगाई भत्ता जैसे ही पचास फीसदी पर पहुँच जाए तो इसे शून्य कर दिया जाएगा। पचास फीसदी के अनुसार जो पैसा भत्ते के रूप में कर्मचारी को मिल रहा है उसे बेसिक सैलरी यानी कि न्यूनतम सैलरी से जोड़ दिया जाएगा और किसी जो कर्मचारी की बेसिक सैलरी अठारह हजार रुपये है, जी हाँ दोस्तों, यानी कि उसे पचास फीसदी डीए का नौ हज़ार रुपये मिलेगा, लेकिन पचास फीसदी डीए होने के इसे बेसिक सैलरी से जोड़कर फिर से महँगाई भत्ता शून्य कर दिया जाएगा।
जब भी नया वेतन आयोग लागू होता है तो केंद्रीय कर्मचारियों को मिलने वाला डीए को जो मूल वेतन से जोड़ दिया जाता है और उनका कहना है कि यूँ तो नियम कर्मचारी को मिलने वाला शत प्रतिशत डीए को मूल वेतन से जोड़ देना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता, वित्तीय स्थिति आंकड़े आती है। हालाँकि 2016 की बात करें तो ऐसा है 2016 में किया गया है। उन्होंने पहले साल 2006 में जब छठा वेतन आयोग तो उसे पाँचवें वेतनमान में दिसंबर तक एक सौ सतासी परसेंट डी मिल रहा था। पूरे डीए मूल वेतन में मर्ज किया गया था और छोटे वेतनमान का जो गुणांक है एक पॉइंट आठ सात था। जब नया वेतन बैंड और नया ग्रेड वेतन जो बनाया था, लेकिन इन देने में तीन साल लग गए थे। जो सरकार पर वित्तीय बोझ जो पड़ेगा उसकी भी हम चर्चा कर लेते हैं। साल 2006 में जो छठा वेतन आयोग के समय नए वेतनमान को एक जनवरी 2006 में लागू किया गया था, लेकिन इसी जो अधिसूचना है 24 मार्च 2009 को जारी की गई थी। इस देरी की वजह से सरकार ने उनतालीस से बयालीस महीने का डी एरियर तीन किस्तों में तीन वित्तीय जो वर्ष 2008, 9, 2009 और 10, 2010 और 11 में भुगतान किया गया था। नया पे स्केल भी बनाया गया था और पांचवा वेतन आयोग में आठ हज़ार से तेरह हज़ार कुछ जो वेतनमान में आठ हज़ार से एक सौ छियासी परसेंट डी ए चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये था। इन इसके लिए दोनों को जो जोड़ने पर कुल वेतन छब बात करें यानी कि जो बाईस हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये हुआ था। छठे वेतन आयोग में इसमें समक्ष वेतन पंद्रह हज़ार छः सौ से उनतालीस हज़ार के आसपास हुआ था और इसमें चौवन सौ प्लस ग्रेड करने पर निर्धारित किया गया था। जी हाँ, आप इस पर स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, इसमें जो कैलकुलेशन है आपकी कितनी सैलरी बढ़ी गई है वो आप इसमें स्क्रीन पर देख सकते हैं। स्क्रीन पर भी दिया गया है, आप इसके अकॉर्डिंग आपकी जो बेसिक पे है, टोटल है, डियरनेस अलाउंस है फिफ्टी वन परसेंट के अकॉर्डिंग और टोटल इसमें सब कुछ देख सकते हैं आपकी कितनी जो परसेंट है इसमें दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अब बात करते हैं हम एच आर ए की, आपकी कितनी परसेंट एच आर ए दिया जाएगा। हाउस रेंट अलाउंस भी अगला रिवीजन तीन परसेंट होगा। अधिकतम मौजूदा दर सत्ताईस फीसदी से बढ़कर एच आर ए तीस फीसदी हो जाएगा, लेकिन अब जो अभी होगा तब महंगाई भत्ता फिफ्टी परसेंट के पार होगा। मेमोरेंडम के अनुसार डीए में फिफ्टी परसेंट क्रॉस होने पर H R A thirty percent, twenty percent और टेन परसेंट हो जाएगा। हाउस रेंट अलाउंस यानी कि आपका जो एच आर ए है उसमें एक्स, वाई और जेड क्लासेस शहरों के हिसाब से होता है, जैसे कि आप सब जानते हैं। और केंद्रीय कर्मचारी का एस जो कैटेगरी में आते हैं उन्हें सत्ताईस फीसदी एच आर ए मिलेगा, यानी कि जो फिफ्टी परसेंट डी होने पर थर्टी परसेंट हो जाएगा। वहीं वाई जो क्लासेज है उनकी बात करें तो वाई क्लास वालों के लिए अठारह फीसदी से बढ़कर बीस फीसदी हो जाएगा। जेड क्लासेस वालों की बात करें तो इसमें जो जेड क्लास है उनके नौ फीसदी से बढ़कर दस फीसदी हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं आपकी जो सैलरी है उसमें कितना कैलकुलेशन होगा, कितना आपको इजाफा होगा। तो जो आपकी डीए है वो फिफ्टी परसेंट पार होने जा रहा है और आपकी जो बेसिक सैलरी उसमें नौ हज़ार रुपये तक का इजाफा होगा। ये थी आज के मेरे लेटेस्ट अपडेट। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें।
सब्सक्राइब करें और हमारे जितने फ्रेंड्स हैं उनके साथ शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों आप सभी को हमारी ओर से जय हिंद, जय जवान। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी।